नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube platform UP Sangam by MD classes पर। बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। तो जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि इस सेशन में हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश पुलिस की वैकेंसी को लेकर, यूपीपी की वैकेंसी को लेकर दोस्तों, जिसके लिए लंबे समय से इंतजार चल रहा है और यह इंतजार धीरे धीरे लंबा और खिंचता चला जा रहा है। तो लगातार ज्यादातर बच्चों के मन में इसको लेकर जो उठापटक की स्थिति है उसको कैसे दूर किया जाए और क्या वाकई में यह वैकेंसी आने वाली है, क्या वाकई में इस प्रकार से चीजें जो कही जा रही हैं वो होंगी भी या केवल मजाक बन के रह गया है। तो सिर्फ मजाक या भर्ती भी, तो इसके लिए क्या कुछ हो सकता है, हम कैसे क्या कर सकते हैं, किस प्रकार से हमें है ना दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, बच्चे किस प्रकार से लगातार इसके लिए परेशान हो रहे हैं और क्या कुछ हो सकता है। महा ट्विटर अभियान, पूरी जानकारी के लिए अंत तक वीडियो में जरूर बने रहें। सबसे पहले जान लीजिए कि हम क्यों कह रहे हैं कि सिर्फ मजाक या भर्ती भी। तो हमें कोई शौक नहीं लगा है कि हम ये कहें कि सिर्फ मजाक कर रहे हो भैया कि भर्ती भी दोगे। ये दरअसल में इसलिए कहना पड़ रहा है क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जो भर्तियों की घोषणा हुई है पिछले दो सालों में, जैसे आप देखेंगे 21 अक्टूबर के दिन दोस्तों पुलिस स्मृति दिवस मनाया जाता है। तो 21 अक्टूबर के दिन जब पुलिस स्मृति दिवस होता है तो योगी जी जो है क्या करते हैं भैया, पुलिस लाइंस में जाते हैं, वहां पर है ना भाई संबोधित करते हैं पुलिस वालों को और सारी चीजें बोलते हैं, है ना, सारी चीजें करते हैं। तो उसी दौरान दोस्तों क्या होता है कि पिछले साल 2021 में जब 21 अक्टूबर के दिन इन्होंने संबोधित किया तो इन्होंने अपने संबोधन में योगी जी ने कहा कि भैया छब्बीस पदों की है ना भर्ती होनी है। ठीक है भैया, इसके बाद इस बार फिर से पुलिस स्मृति दिवस आता है तो कहते हैं कि भैया कुल मिलाकर पैंतालीस हजार पदों पर भर्ती होनी है। तो चलिए बहुत अच्छी बात है। पिछली बार जब घोषणा करी थी योगी जी ने तो बच्चा बहुत खुश हुआ था, उसको लगेगा कि चलिए है ना, लगा था कि चलो अब सब कुछ ठीक हो जाएगा और वैकेंसी आ रही है, अब हम सेलेक्ट हो जाएंगे, हमारा सपना पूरा हो जाएगा, माँ बाप का सपना पूरा हो जाएगा। लेकिन दोस्तों पिछले एक साल से हम इंतजार ही कर रहे थे, बच्चा इंतजार ही कर रहा था कि तब तक जो है है ना एक साल गुजर गए और फिर भैया एक बार फिर से आया और योगी जी ने कहा कि भाई कुल मिलाकर पैंतालीस हजार पदों पर भर्ती होनी है। अब देखिए क्या पिछली वाली जो भर्ती हुई थी उस पर कुछ एक्शन हुआ भी या नहीं, तो देखेंगे आप दोस्तों कि क्या हुआ कि बोला गया कि प्रोसेस में है। जब पिछली बार अनाउंस किया गया है ना कि भाई छब्बीस हजार कुछ वैकेंसीज हैं तो उसको बोला गया कि प्रोसेस में है, लेकिन आगे क्या आगे क्या, तो आगे देखा गया कि 9 जनवरी 2022 को एक टेंडर इसके लिए निकाला गया, लेकिन अभी तक कुछ नहीं हुआ। जब टेंडर निकला था तो चीजें कुछ सकारात्मक नजर आ रही थी, लेकिन कुछ हुआ नहीं। तो कुल मिलाकर यह है दोस्तों कि पिछले साल है ना जो अनाउंस किया गया कि हाँ भाई इतनी वैकेंसी आनी है, फिर इस साल किया गया और कुल मिलाकर अब ये फाइनली समझ में आ रहा है कि चलो ठीक है आपके पास पैंतालीस हजार पद है कुल मिलाकर यूपीपी में। तो अब भैया इस पर कुछ बताओ भी तो कि क्या करना है, कैसे करना है। और लगातार बच्चा इंतजार कर रहा है कि आखिर नोटिफिकेशन कब आएगा, और इस चक्कर में बच्चा कई बार है ना लगातार फ्रस्ट्रेट भी हो रहा है, है ना। कई बच्चे तो ऐसे हैं जो दो दो तीन तीन बार जो है है ना, पूरा का पूरा कोर्स पढ़ चुके हैं, कंप्लीट कर चुके हैं। अब वो सोच रहे हैं भैया कितनी बार पढ़े यार, वैकेंसी भी तो निकालो, पढ़ पढ़ के थक गए, ठीक है। अच्छा, इस दौरान कुछ बच्चों ने बड़ी मेहनत से पढ़ाई करी, कुछ बच्चों ने केवल इंतजार किया कि ठीक है जब तक फाइनली नोटिफिकेशन नहीं आता है तब तक हम नहीं पढ़ेंगे। लेकिन वैसे तरीका यही सही होता है कि भाई नोटिफिकेशन का एकदम से इंतजार ना किया जाए। लेकिन अब यहां एक सवाल बड़ा यह है कि कब तक आ सकता है नोटिफिकेशन। अब आप देखेंगे कि कभी भी, लेकिन अधिकतम जुलाई 2023 से पहले। देखिए अब कभी भी नोटिफिकेशन आ सकता है, आजकल में भी नोटिफिकेशन आ सकता है, दो चार छह दस दिन बाद भी नोटिफिकेशन आ सकता है, महीना दो महीना भी लग सकता है। भैया लगने का क्या है, जैसे पिछले एक साल से इंतजार कर रहे हैं वैसे हो सकता है कि आगे एक साल और इंतजार करना पड़े, या हो सकता है साल दो साल इंतजार करना पड़े, ठीक है, ऐसा भी तो हो सकता है। लेकिन हम अधिकतम जुलाई 2023 क्यों कह रहे हैं, क्योंकि अगर अधिकतम जुलाई 2023 तक अगर नोटिफिकेशन नहीं निकालते हैं तो फिर 2024 के इलेक्शन से पहले पहले ये वैकेंसीज को कंप्लीट कैसे करेंगे, ज्वाइनिंग कैसे देंगे और माहौल कैसे बनेगा कि हाँ चलो सारी चीजें करनी है। चलो वो भी ठीक है, लेकिन जो योगी जी का वादा है, जो एक संकल्प है देश को और प्रदेश को दोस्तों कहीं ना कहीं कानून व्यवस्था को बेहतरीन करने का, अपराध मुक्त बनाने का, तो उसके लिए कहीं ना कहीं पुलिस फोर्स में है ना जो अधिकारी हैं या फिर जो कर्मचारी हैं या यूं के लिए जो पुलिस वाले हैं उनकी संख्या ठीक ठाक तादाद में होनी चाहिए, तभी तो चीजें बेहतर हो सकती हैं। तो इसका मतलब यह है कि जुलाई 2023 से पहले पहले तो नोटिफिकेशन आएगा, लेकिन हम इतना इंतजार नहीं कर सकते, या तो फिर आयोग की तरफ से, भर्ती बोर्ड की तरफ से क्लियर किया जाए कि हाँ भाई हाँ इस दिन तक या इस महीने तक नोटिफिकेशन आ जाएगा, तो उस हिसाब से बच्चा अपनी तैयारी करे और अपनी चीजों को आगे लेकर चले। तो हम इतना इंतजार नहीं कर सकते, बच्चा इतना इंतजार नहीं कर सकता। इसलिए बच्चों अब क्या करना है आपको, अब करना है ट्विटर अभियान, ठीक है, ट्विटर अभियान करना है। और ट्विटर अभियान के लिए ज्यादातर यूट्यूबर्स ने, ज्यादातर चैनल्स ने, ज्यादातर शिक्षकों ने लगातार एकजुट होकर यहां पर साथ आने का काम किया है। और ज्यादातर बड़े-बड़े चैनल हैं, है ना दोस्तों, आप जानते हैं कि देश के जो भी बड़े चैनल हैं वो लगातार इस मामले में बच्चों के साथ हैं और होना भी चाहिए दोस्तों। और हम और हमारी पूरी टीम भी आपके साथ है इस ट्विटर अभियान में, हम बिल्कुल कंधे से कंधा मिलाकर आपके साथ खड़े हैं। ट्विटर अभियान दोस्तों उनतीस अक्टूबर को, यानी अगर आप देखेंगे तो सैटरडे का दिन होगा दोस्तों, सुबह 10 बजे से लग जाना है, ठीक है। और ट्विटर अगर आप में से किसी को चलाना नहीं आता है तो यूट्यूब पर सर्च कर लीजिए कि यूट्यूब कैसे, ट्विटर कैसे चलाते हैं, आपको जानकारी मिल जाएगी। ट्विटर चलाना सीख लीजिए, और अगर नहीं चलाना जानते हैं, ठीक है, यूट्यूब से नहीं सीख पा रहे हैं तो किसी जानने वाले से सीख लीजिए, कैसे भी सीख लीजिए, लेकिन सीखिए, ठीक है। और ट्विटर अभियान में कल शामिल होना है उनतीस अक्टूबर को 10 बजे से शुरू हो जाना है। किसको किसको टैग कर लेना है तो देखिए at the rate my Yogi Adityanath, ठीक है, स्पेलिंग आपको ध्यान रखना है, विदाउट स्पेस इसी प्रकार से टैग करना है। UP police, UP government, CM office UP, ठीक है, यादव अखिलेश, जी हां, चूंकि विपक्ष के नेता हैं इसलिए, बाकी कोई राजनीतिक बात नहीं है, केवल इस वजह से इनको टैग किया जा रहा है कि विपक्ष के नेता है, अगर इनको टैग किया जाएगा तो इन तक भी बात पहुंचेगी। हर जितना भी बड़े नेता है या जो भी अधिकारी हैं या बड़े जो है ना संस्थाएं हैं वो क्या करती हैं, वो भाई अपना ट्विटर हैंडल चेक तो करती हैं कि क्या कुछ चल रहा है। तो ये अपना ट्विटर हैंडल चेक करेंगे ना, तो भाई अखिलेश जी भी चेक करेंगे, विपक्ष के नेता हैं तो भाई विधानसभा में बात रखेंगे ना कि हाँ भाई कहते हैं ना कि हम युवाओं के नेता हैं, हम युवाओं को साथ लेकर चलेंगे, तो ठीक है कम से कम आवाज तो उठाएंगे, तो सदन में बात हो सकती है, तो इस पर चीजें आगे बढ़ सकती हैं। बाकी कोई ऐसी बात नहीं है। बाकी आज तक को, एनडीटीवी को भी हम टैग कर सकते हैं ताकि न्यूज चैनल्स तक भी बात जाए, क्योंकि अगर ये न्यूज चैनल्स तक भी बात जाती है तो वो कहीं ना कहीं न्यूज में आएगा। तो ये जो है भर्ती बोर्ड की और सरकार की जो है, है ना, मतलब एक तरह से नजर में आएगा कि हाँ ऐसी चीजें चल रही है। साथ में जीडीपी यूपी को भी टैग करेंगे। तो इस प्रकार से टैग करना है। तो इतने अलग अलग टैग करने हैं दोस्तों, और ट्वीट और रीट्वीट दोनों करना है। और ध्यान यह भी दीजिएगा कि ट्वीट करते समय आप कोई फोटो उसमें लिंक कर सकते हैं या कुछ लिख सकते हैं कि हाँ भाई हम इंतजार कर रहे हैं और कब तक इंतजार करेंगे, है ना, युवा परेशान है, है ना, चीजों को समझिए, है ना, ऐसे अपील आप करते हुए सरकार से अपील करते हुए कर सकते हैं। देखिए मैं यहां पर यह भी नहीं कहूंगा कि सरकार गलत है या योगी जी गलत है, है ना। बात यह है कि योगी जी ने अपनी तरफ से घोषणा करी, पिछले साल करी, फिर इस साल करी। तो होता क्या है कि भैया ये तो अफसरों के भरोसे है ना, अधिकारियों के भरोसे है। उन्होंने अधिकारियों को आदेश दिया देख कि भैया ये ये करना है, ऐसे ऐसे करना है। अब अफसरों ने क्या कह दिया कि साहब प्रोसेस में है, तो अफसरों ने तो कह दिया कि साहब प्रोसेस में है, लेकिन यह है कि भैया अब मुख्यमंत्री हैं, उनके पास कई सारे काम होते हैं, तो कई बार ध्यान नहीं जाता है, या फिर उनको लगता है कि ठीक है अफसर कह रहे हैं प्रोसेस में है तो प्रोसेस में होगा, क्योंकि उतना उन्हें जितना बताया जाता है वो तो उतना ही जानते हैं, ठीक है। तो शायद है ना योगी जी को थोड़ा सा इस संदर्भ में संज्ञान लेने की जरूरत है, भर्ती बोर्ड को भी थोड़ी सी जागने की जरूरत है। तो कुल मिलाकर भर्ती बोर्ड को जगाने के लिए, आला अधिकारियों को अपनी समस्याओं से अवगत कराने के लिए, ताकि ये नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी जारी करें और आप युवाओं का सपना जल्दी से जल्दी पूरा हो सके दोस्तों, इसके लिए इस कैंपेन में ज्यादा से ज्यादा हिस्सा लेना है। और ध्यान रखें कि इसमें हम आपकी आवाज बनना चाहते हैं, लेकिन कैसे बनेंगे? आप इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करिए, ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए। बड़े बड़े जो है ना प्लेटफॉर्म्स हैं वहां पर भी लोगों को अपने साथ आने के लिए कहिए, उनको बताइए, ज्यादा से ज्यादा बताइए कि भैया 29 अक्टूबर को सुबह 10 बजे से कैंपेन है और हिस्सा लेना है। कुछ नहीं करना है दोस्तों। एक बात बताइए कि जब ये फॉर्म आएगा, ठीक है, फॉर्म आएगा, 45,000 के आसपास वैकेंसी है, फॉर्म आएगा तो आप सोच के देखिए कितने लोग फॉर्म भरेंगे। हम अगर ये मान लें कि मिनिमम, मिनिमम भी आप देखेंगे तो 25 से 30 लाख लोग तो फॉर्म भरेंगे ही। अब ये 25 से 30 लाख लोग जो फॉर्म भरेंगे, जो अप्लाई करेंगे कि हाँ भैया हमको नौकरी चाहिए, इन 25-30 लाखों लोगों में से मात्र 2 लाख लोग भी, अगर डेढ़ दो लाख लोग भी जाग जाए, डेढ़ दो लाख बच्चे भी एक साथ आ जाए, छात्र एकता दिखा दे, अपना दम दिखा दे, और कुछ नहीं, हर बच्चा 200 से 300 ट्वीट तो कर ही सकता है, ठीक है। आप तैयारी करने में इतनी मेहनत करते हैं तो एक दिन आप 200 से 300 ट्वीट कर ही दीजिए, है ना, 2-4 घंटे का समय निकाल के। तो भैया 200 से 300 ट्वीट करेंगे और लगातार 6-7 घंटे अगर हम ट्रेंड करा ले गए, और जब ट्रेंड करेगा तो जाहिर सी बात है कि आला अधिकारी भर्ती बोर्ड जरूर सुनेंगे। और अगर ये सोच रहे होंगे कि हाँ दो चार महीने बाद हम नोटिफिकेशन निकाले, तो अभी निकाल देंगे, है ना। उनको लगेगा ना कि हाँ भाई बच्चा परेशान है, युवा परेशान है, ठीक है, तो उसकी बात को सुना जाए। और कहीं ना कहीं जब ट्रेंड करेगा तो आप जानते हैं कि भैया योगी सरकार में, उत्तर प्रदेश की सरकार में ऐसा हुआ है कि जब भी चीजें ट्रेंड है ना ट्विटर में ट्रेंड की है या फिर प्रदेश के साथ साथ देश की सरकार की भी बात करें तो जब भी कोई मामला ट्रेंडिंग में आया है तो उस पर सुनवाई हुई है, ठीक है। तो इसीलिए कह रहे हैं दोस्तों कि आप सभी लोग, है ना, सभी लोग घर में दो चार मोबाइल है, मम्मी पापा का, भाई बहन का, किसी का भी मोबाइल है, सब मोबाइल ले लीजिए, अलग अलग से जो है अपना आईडी बना लीजिए और बकायदा कल यानी 29 तारीख को सुबह 10 बजे से ट्विटर करने में लग जाइए जबरदस्त तरीके से। यह आपके अपने भविष्य का मामला है। अभी यूट्यूबर्स, अभी टीचर्स साथ आ रहे हैं जो, तो उनके माध्यम से आप चीजों को कर लीजिए और चीजें नोटिफिकेशन आ जाए और चीजें क्लियर हो जाएं, क्योंकि अभी आप नहीं जागेंगे तो कब तक इंतजार करते रहेंगे, कब तक बेरोजगार बैठेगा युवा भैया। उसके भी अपने सपने, उसके घर वालों की कुछ आशाएं हैं, तो उन आशाओं को पूरा करने के लिए सबसे पहले भाई ये लड़ाई लड़नी ही पड़ेगी, ठीक है। और आप सभी से हाथ जोड़कर विनम्र निवेदन है कि कृपया अपने हक की लड़ाई लड़िए और लोगों को भी साथ लाइए और आप बिल्कुल ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इस वीडियो को शेयर करिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इस ट्विटर अभियान के प्रति जागरूक हो सकें और 29 तारीख को सुबह 10 बजे से कंधे से कंधा मिलाकर छात्र एकता दिखा सकें और भर्ती बोर्ड जाग सके और नोटिफिकेशन इशू कर सके, ठीक है भैया। तो चीजों का ध्यान रखिएगा एक एक करके जबरदस्त तरीके से, ठीक है दोस्तों। तो बहुत बहुत शुक्रिया, बिल्कुल लगे रहिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए, कमेंट करके अपनी राय जरूर बताइएगा अगर आपकी किसी प्रकार की राय है। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच.